क्रेम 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 रेम रेम हुम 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 दक्षे नकाल के क्रेम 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 हुम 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 श्वाहा मा दक्षे नकाल के नमा प्रसन्नो वर्दो भवा प्रसन्नो वर्दो भवा प्रसन्नो वर्दो भवा सिद्ध साधक परिवार के इस चानेल में आपका स्वागत है चानल में गूप्त से गूप्त दूरलब साधनाएं चल रहे हैं जानने योग्यों बातों पर चर्चाएं भी होते आ रहे हैं साथी साथ सकती साली से अतिती ब्रसकती साली टुटके भी दिये जा रहे हैं तो आज के इस कड़ी में हम कोई साथना विधान प्रयोग टूट के नहीं देने वाले हैं अपितु आज हम चर्चा करने वाले हैं एक एसे तमुल्य थरोहर के विशे में जिसका निर्माण सित्वसाथक परिवार में किया गया है और नजाने कितने बार सित्वसाथक परिवार में इस धरोहर इस सामगरी का परिक्षण किया गया है और इसके सूफल हमें हाथो हाथ प्राप्त हुए और इस अमुल्य थरोहर का नाम है महाविर वाहन रक्षय यंत्र आप जानते हैं दो बिश्व युद्धों में जितने लोगों की मृत्तिव नहीं हुई उससे अथिक मृत्तिव वाहन दुरगटना से होती है प्रति वर्ष लाखों व्यक्ति काल कल्वित हो जाते हैं अंग भंग हो जाता है और उनके परिवार को पूरे जीवन पीडा जहलनी पड़ती है क्या छोटे मोटे टोने टोटके से वाहन दुरगटना रक्षय हो सकती है बिलकुल नहीं इसके लिए साधक को चालक को सदेव सन्नत और साबधान रहना चाहिए साथ ही उसके उबर हनुमान जी का वरधहस्त हो जिससे वो किसी अन्य की गल्ती से भी दुरगटना का सिकार न हो और आपना बचाव कर सके यहां ध्यान देने योग्यबाद है महाभारती उद्ध के समय और जुन के रत को भगवान श्रीक्रिष्ण श्वयम चला रहे थे और जुन ने कहा कि मैं इस उद्ध में अवस्य हुई बिजित हूँगा क्योंकि आप मेरे साथ है यहां और भी ध्यान देने योग्यबाद है भगवान श्रीक्रिष्ण ने कहा कि है अर्जुन तुम जिस रत पर बैठ कर संग्राम कर रहे हो उस रत पर हनुमान ध्वजा स्तापीत करना आविशक है और तुम पवन पुत्र शूर्य अंस हनुमान को स्मरण कर आवा हन कर उन्हें आपने इस बाहन पर स्तापीत होने का निवंत्रण दो उसके पस्चा तुमारा यहां रत कभी भी नहीं रुकेगा और तुमें सर्वत्र विजय प्राप्त होगा ही होगा और आज कल वाहन को भी जीवन का एक महत्वपर्ण सहस्त्र माना गया है अपने वाहन में सित्धसादक परिबार में निर्मित प्राणपतिष्टित और उर्जाबान महाबीर रक्षया यंत्र मौली बांध कर अवस्य रखें यदि आपके बाहन पर उचित स्तान है तो बाहन के डैस बोड पर डिक्की में अथवा किसी भी स्तान पर हनुमान यंत्र को आप रख सकते हैं यह मंत्र सिद्ध प्राणपतिष्टित महाबीर रक्षया यंत्र पवन पुत्र हनुमान की तंत्र तरोंगों से युक्त होता है इस कारण वाहन और बाहन चालक दोनों की रक्षया होती है कहा जाता है सडकों पर काल के रूप में यमराज अपना ग्रास बनाने के लिए घूमते रहते हैं इसलिए विश्व में सबसे अतिक मृत्यू और अंग भंग की घटना आये वाहन दुरगटना से ही होता है एशी स्तिती में प्रत्यक साधक को इस बात को ध्यान में रखकर आपने बाहन में सित्ध साधक परिवार निर्मेद महावीर वाहन रक्षया यंत्र को अवश्य रखें हनुमान जी की मुर्ती को वाहन में ऐसे वैसे स्तान पर आप नहीं रख सकते हैं हनुमान जी की मुर्ती का नित्य पुजन आप सके ये आप सब लोग भली भांती जानते हैं जबकि यह दिव्य महाविर वाहन रक्षाय अंत्र जहां भी रहता है वहाँ अद्रिश्य रूप में हनुमान जी आपना अशिरबाद ये बंब गुरुपार प्रदान करते ही रहते हैं इसमें कोई संसय कास्तान नहीं है जिनको यह दिव्य, शित, प्राणपतिष्टित, महावीर, वाहन, रक्षा, यंत्र चाहिए हो हमारा इमेल आइडी दिया हुआ है वो हमसे संपर कर सकते हैं स्तापना विधी सहित पूर्ण मार्क दसनुंका कर दिया जाएगा चानल को ज्यादा से ज्यादा सब्सक्राइब कर लें ताकि हमारे कहे हुए बातों का दिये हुए मंत्रों का सनमान भी बना रहे आज के लेतना है था Ohm क्रीं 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 रिम रिम रों हुट्भ सmb applied आज साहिए मंत्रों क्रीं कैम प्रसनुं वरदोभव प्रसनुं वरदोभव